भारती जनता पार्टी ने, मोधी सरकार ने, गहरी साजिस रच के दिल्ली को बार में जोगा है पिछले छे दिन से दिल्ली में बारिस नहीं हो रही है बावजूद इसके दिल्ली को बार की एकडम प्राकरतिक आपदा में जोग दिया गया तो मैं ये कहना चाहता हूं कि ये प्राकरतिक आफदा नहीं है दिल्ली के लिए ये प्रायोजित आफ़दा है भारती जंता पार्टी ने, मोदी सरकार ने गहरी साजिस रच के दिल्ली को बाढ में जोका है ये काम किया इन्हों ने और ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि नौ तारीक से लेके तेरा तारीक तक लगातार सारा का सारा पानी दिल्ली की और छोड़ा गया इस्टन और वेस्टन कैनल में पानी नहीं छोड़ा गया जब हमने मुद्दा उठाया तो तेरा तारीक को वेस्टन कैनल में पानी छोड़ा गया और चौदा तारीक को कल इस्टन कैनल में पानी छोड़ा गया फिर क्या कह रहें ये लोग कहरें साब नहरें कमजोर होती हैं उसमें पानी नहीं छोड़ा जा सकता तो आप बताईए कि जब आपने नौ से तेरा तक पानी नहीं छोड़ा तो तेरा तारीक तक जब हमने मुद्दा उठाया तो तुरंत वो नहरे मजबूत हो गई तुरंट आपने पानी छोड़ दिया जो नहरें तेरा तारीक तक कमजोर थी वो चौदा तारीक को मजबूत हो गई तुरंट पानी छोड़ दिया आपने तो सीधे सीधे इन लोगों के खिलाफ ये एक आपराधिक कृत्य है इनके खिलाफ मुकदमा होना चाहिए इसकी जाच होनी चाहिए गहनता से ये तो सुप्रीम कोड डुबाने की फिराक में थे ये तो सुप्रीम कोड डुबा देते अगर हम लोग नहीं जाकते क्या ये जिम्मेदारी बीजेपी के साथ सांसोदों की नहीं है उनको ये मुद्दानी उठाना चाहिए था कि सारा पानी आप दिली में क्यों छोड़ रहे हैं उनको बीजेपी के लोगों को वोट नहीं दिया दिली की जनता ने तो इसलिए राजनीती करो इतनी घटिया और गंदी राजनीती मत करो आप सोचिए कि केरेसाफ सेंटरल वाटर कमिशन की गाइड लाइन है क्या गाइड लाइन है भाई ओवर कैपैसिटी पानी इस्टन कैनाल में नहीं जाएगा ओवर कैपैसिटी पानी विस्टन कैनाल में नहीं जाएगा ओबर के पैसिती पानी जाहे जाहे जितना मन हो आप दिली की तरह भेज़ दोगे ऐसा कहीं लिखा है क्या तो इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि इस पूरे मामले की गहनता से जाच हो और जिन लोगों ने ये किया है उनके खिलाफ मुकदमा होना चाहिए पानी का तो सभाग है उपर से नीचे ही जाता ही जा और हक्षरे कोड से दिली काफी नीचे है अब हमारे परदेश में भी तो कहीं पार से पानी आया है नमस्कार, मैं हुमानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24